दोस्तों, काफ़ी दिनों के बाद बाजार में आज तूफानी तेजी आई हुई है, बहुत ही ज़बरदस्त, करीब 1000 के ऊपर की तेजी बीएसई सेंसेक्स में। लेकिन क्या इतनी ही तेजी स्मॉल कैप और मिड कैप में भी है, वो समझने की कोशिश करेंगे। और ये जो तूफानी तेजी आ रही है इसके पीछे रीज़न क्या उसको जानेंगे। साथ में यहाँ पे अब यहाँ पे हमारी जो ट्रेडिंग सेटलमेंट के लिए एक बड़ा जो फैसला किया गया वो इन्वेस्टर के लिए बहुत ही ज़बरदस्त शानदार होने वाला है आने वाले समय में। क्या है वो फैसला, उसको समझने की कोशिश करेंगे। और ये टी प्लस जीरो जो सेटलमेंट है उसकी वजह से शेयर होल्डर को क्या फ़ायदा होगा वो समझेंगे। सबसे जो बड़ी बात है, क्या इस समय इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है और अगर इन्वेस्टमेंट करें तो कौन से सेक्टर में करें, कौन से शेयरों में करें। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस पी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले बाजार की बात कर ले तो इस समय लगभग ढाई बजे के आसपास का टाइम है। बीएसई सेंसेक्स 74,094 पर आ चुका है, यानी फिर से बाजार ने 74,000 के स्तर को छू लिया है। 1098 पॉइंट की बम्पर तेजी देखने को मिल रही है, यानी 1.51% अपर है बीएसई सेंसेक्स। पिछले कई समय के बाद ज़बरदस्त और तूफानी तेजी बाजार में दिखाई दे रही है। और वैसे बाजार की शुरुआत काफ़ी अच्छी हुई थी, लगभग 200 पॉइंट की पॉजिटिव शुरुआत की थी, लेकिन अब बाजार एक तरफा तेज़ी से दौड़ रहा है। अब ये जो तेज़ी देखें तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे अलग-अलग सेक्टर वाइज अगर हम देखें तो निफ्टी 50 की बात कर ले तो तेज़ी 1.58% है। निफ्टी नेक्स्ट 50 में भी 1.49% की तेज़ी है। निफ्टी 100 में अगर देखें तो 1.57% की तेज़ी है। निफ्टी 200 में 1.45% की तेज़ी है और निफ्टी 500 में 1.33% की तेज़ी है। तो निफ्टी के जो बड़े इंडेक्स है वो आज कमाल कर रहे हैं, वहाँ पे तेज़ी लगभग 1.5% के आसपास है, जो बाजार के हिसाब से सही है। लेकिन निफ्टी मिड कैप में अगर आप देखें तो उतनी बड़ी तेज़ी नहीं है, यहाँ पे लिमिटेड तेज़ी है। आप देख सकते हो निफ्टी मिड कैप 50 की बात कर ले तो मात्र 0.78% की ही तेज़ी है, यानी निफ्टी 100 के मुकाबले निफ्टी 50 के मुकाबले बहुत कम। निफ्टी मिड कैप 100 की बात करें तो यहाँ पर भी जो तेज़ी है वो 0.79% ही है और निफ्टी स्मॉल कैप 100 में तो तेज़ी मात्र 0.45% की है, यानी ज़बरदस्त कम है यहाँ पे तेज़ी स्मॉल कैप के अंदर। अब इंडिया वीएक्स भी आज इस समय 2.55 पॉजिटिव है। यह अभी भी देखो कि बाजार के लिए थोड़ी सी चिंताजनक बात है, बड़ी तेज़ी के बावजूद भी। अब निफ्टी मिड कैप 150 में भी 0.68% की तेज़ी है और स्मॉल कैप 50 में 0.34% की ही तेज़ी है। तो कुल मिला के आप ये देख ही सकते हो कि इतनी बड़ी तेज़ी होने के बावजूद स्मॉल कैप में कोई खास प्रदर्शन करता हुआ दिखाई नहीं दे रहे। स्मॉल कैप में आज कोई बड़ी तेज़ी नहीं है और मिड कैप में भी लिमिटेड तेज़ी है। जो तेज़ी है वो बड़े इंडेक्स में या लार्ज कैप में ज़बरदस्त खरीदारी हो रही है। अब यहाँ पे वैल्यू के मामले में जो टॉपर बने हुए उसमें एचडीएफसी बैंक सबसे ऊपर है, जहाँ पे आपको 1455 के स्तर पे 1.06% की तेज़ी देखने को मिलेगी।
सेकेंड नंबर पे बजाज फाइनेंस है, जहाँ पे seven thousand three hundred fourteen percent की तेज़ी है। Seven seven thousand three hundred fourteen के स्तर पे four point one six percent की तेज़ी है, यानी ज़बरदस्त तेज़ी है बजाज फाइनेंस में। रिलायंस इंडस्ट्रीज भी ठीक ठाक है, two thousand nine hundred ninety six के स्तर पे पॉइंट थ्री एट परसेंट की तेज़ी है। आईसीआईसीआई बैंक ग्यारह सौ के आसपास, जहाँ पे वन पॉइंट फाइव परसेंट की तेज़ी है। इन्फोसिस पंद्रह सौ पाँच के आसपास है, जहाँ पे one point four three percent की तेज़ी है। एक इस वैल्यू की लिस्ट में अगर देखें तो छः पे जो है I D F C first bank, वहाँ पे two point nine six percent की काफ़ी बड़ी गिरावट है, सेवेंटी फाइव पॉइंट फाइव के आसपास है। तो देख सकते हो कि ये कुछ वैल्यू टॉपर है। अब यहाँ पे वॉल्यूम टॉपर भी कुछ देखें तो वहाँ पे कोई खास प्रदर्शन होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। वोडाफोन आइडिया सबसे ऊपर है वॉल्यूम टॉपर में, जहाँ पे इस समय स्टॉक 13.3 के आसपास है, जो फ्लैट ट्रेड कर रहा है। Yes bank number I D F C first bank number दो पे, जहाँ पे यहाँ पे two point nine six percent काफ़ी बड़ी गिरावट है। यस बैंक नंबर तीन पे, जहाँ पे twenty three point three zero के आसपास पॉइंट सिक्स फाइव परसेंट की ही तेजी है। और G T L infra one point six five के आसपास, जहाँ पे three point one three percent की तेजी है। N H P C eighty nine point two पर आ गया है, पॉइंट थ्री सिक्स परसेंट की तेजी के साथ। तो ये देख सकते हो कि यहाँ पे जो वॉल्यूम टॉपर है उसमें कोई खास प्रदर्शन करते हुए नहीं दिखाई देगा। वॉल्यूम ज़बरदस्त है, लेकिन बड़ी तेजी के बावजूद भी यहाँ पे कोई उसका खास असर देखने को नहीं मिल रहा है। तो जो ये वन थाउजेंड पॉइंट की जो बड़ी तेज़ी देखने को मिल रही है इस समय, जो आप देख रहे हो निफ्टी का जो स्तर है वो भी twenty two thousand four hundred fifty के स्तर पर पहुँच चुका है। ये आप देखो तीस में शेयरों में से सिर्फ उनतीस शेयर है जो तेज़ी के साथ आगे बढ़े, सिर्फ एक शेयर में गिरावट की संभावना बनी है। बैंकिंग, फार्मा और आईटी शेयर काफ़ी अच्छा कर रहे हैं। बजाज फिनसर्व में फाइव परसेंट की तेज़ी है। तो इस तेज़ी के पीछे जो तीन जो बड़ी रजी है तो उसमें जो क्रूड ऑयल की प्राइस है उसमें गिरावट बनी हुई है, उसका फ़ायदा देखने को मिल रहा है। और जो विदेशी निवेशक है वो भारत बाज़ार में, इंडिया के बाज़ार में निवेश कर रहे हैं और भारत का जो फॉरेक्स रिजर्व है उसके बढ़ने की भी आसार दिखाई दे रहे हैं, जिसकी वजह से पॉजिटिव माहौल बना हुआ है। तो यहाँ पे जो रीज़न है उसमें, जिसमें जो इंटरनेशनल मार्केट क्लोज हुए वहाँ पे अच्छी तेज़ी देखने को मिली, जिसमें डाउ जोन्स देखे तो one point two two percent की तेज़ी थी, S and P five hundred में भी पॉइंट एट सिक्स परसेंट की तेज़ी थी, नैस्डैक कॉम्पोजिट में पॉइंट फाइव परसेंट की तेज़ी थी, तो इसका भी असर पॉजिटिव देखने को मिला। इसके अलावा जो यूएस फेड का जो पॉलिसी है, जिसमें यूएस फेड ने कहा है कि आने वाले समय तीन रेट कट हो सकते हैं करंट फाइनेंशियल ईयर में, इसका पॉजिटिव असर देखने को मिला है। एक इन्फ्लेशन है जो कंट्रोल में दिखाई दे रहा है। और दूसरी तरफ अगर आप देखें तो जो रीज़न बना है कि बैंक और फाइनेंशियल सेक्टर काफ़ी अच्छा कर रहे हैं, वहाँ पे अच्छा निवेश आता हुआ दिखाई दे रहा है, इसका असर भी देखने को मिल रहा है। और इसके अलावा एफआई का इन इनफ्लो है जो काफ़ी अच्छा दिख रहा है, एफआई ने खरीदारी की हुई है बाज़ार में। इसके अलावा जीडीपी जो आप देखें तो जो ग्रोथ है उसको अपग्रेड किया एस एन पी और मॉर्गन स्टैनली की तरफ से। तो देख सकते हो कि एस एन बी और मॉर्गन स्टैनली का कहना है कि हमारी जो जीडीपी ग्रोथ है वो आगे बढ़ती हुई दिखाई देगी, काफ़ी अच्छी उसमें प्रदर्शन की संभावना। तो यहाँ पे जो फोरकास्ट किया गया है 2025 के लिए उसमें सिक्स पॉइंट एट परसेंट रखा गया है, जो पहले सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट है जीडीपी हमारी ग्रोथ। तो जीडीपी ग्रोथ में वृद्धि की संभावना दिख रही है। यह जो ग्लोबल रेटिंग एजेंसी है एस एन बी ग्लोबल और मॉर्गन स्टैनली की तरफ से अपने इंडिया की जीडीपी को रेटिंग को बढ़ा दिया गया है, जिससे एक बड़ा पॉजिटिव माहौल बना है। तो ये कुछ बड़ी खबर है जिसकी वजह से माहौल तो तेज़ी का बना हुआ है और लार्ज कैप में ये एक तरह से इस समय निवेश का अच्छा मौका बन रहा है। लार्ज कैप में इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है। अभी मिड कैप और स्मॉल कैप की रैली बाकी है, उसमें बहुत ज़्यादा करेक्शन भी हो चुका है, लेकिन अभी इतनी तेज़ी नहीं आई है। अब यहाँ पे जो बड़ी अपडेट निकल के आ रही है, अब देख सकते हो कि अ, share market में एक बड़ा जो सेटलमेंट होने जा रहा है, यानी टी प्लस जीरो सिस्टम लागू होने जा रहा है। यानी सेम डे आपको आपका जो भी शेयर बेचेंगे या खरीदेंगे उसका सेटलमेंट हो जाएगा, आपको पैसे मिल जाएंगे। तो T plus zero settlement system launch किया गया है और ये सिस्टम आने से share market में ट्रेडिंग करने वालों को काफ़ी ज़्यादा फायदा होगा। और आप देखें टी प्लस वन में पेमेंट सेटलमेंट का इस्तेमाल किया जाता है, जिसमें शेयर खरीदते बेचते अगले दिन आपके अकाउंट पे पैसे आ जाते हैं। लेकिन टी प्लस जीरो में सेम डे आपका सेटलमेंट हो जाएगा, आपको उसकी रकम मिल जाएगी। तो अब देख लो कि इस समय दुनिया में T plus two payment system चल रहा है सब जगह पे, सिर्फ चीन, चीन को छोड़ के इंडिया में अब ये, आ, सेटलमेंट आप बदलता हुआ दिखाई देगा। बाकी ओवरऑल सभी जगह पे दो दिन के बाद में ही आपको पैसे मिल पाते हैं जो भी आप शेयर बेचते हैं। तो दुनिया के अंदर इंडिया अब दूसरा देश बनने जा रहा है जो T plus zero settlement testing शुरू कर चुका है। और बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज ने जो कंपनियों की लिस्ट जारी की गई है उनके अंदर ये सेम डे सेटलमेंट सिस्टम लागू हो जाएगा। उसके लिए कुछ कंपनियों को यहाँ पे शॉर्ट लिस्ट किया गया है। तो यहाँ पे देखिए सेबी की जो चेयरपर्सन है माधवी पुरी बुच, उन्होंने पिछले दिनों कहा था कि जो सेटलमेंट सिस्टम है सेम डे उसको हम जल्दी लागू करेंगे और लोगों को इससे काफ़ी ज़्यादा फायदा होगा और उसकी शुरुआत अब कर दी जाएगी। तो इसके लिए अगर आप देखें तो इसमें एक बीटा वर्जन की टेस्टिंग की जा रही है। अगर ये टेस्ट सक्सेसफुल रहता है तो आने वाले दिनों में हम सेम डे पेमेंट सेटलमेंट का सिस्टम का फ़ायदा ले पाएंगे। तो यहाँ पे देख सकते हो कि ये जो, अ, पहले दो चरणों में इसकी शुरुआत की जाएगी। टी प्लस सेटलमेंट के लिए दो चरणों में इसको लॉन्च किया जाएगा और पहले स्टेज में ये प्रक्रिया दोपहर डेढ़ बजे से लेके साढ़े चार तक इसमें सेटलमेंट पूरा हो जाएगा। अब यहाँ पे देख लो कि अभी जो कंपनियों का सेटलमेंट की संभावना बन रही है उसमें कुछ कंपनियों के नाम सामने आ गए, जिसमें बिरला सॉफ्ट है, Ashok Leyland, Ambuja cement, Bajaj auto, bank of Baroda, Bharat petroleum, Coforge, Cipla, Divi's lab जैसी इन कंपनियों के ऊपर ये नया सिस्टम लागू हो जाएगा सिस्टम, और उसमें आप सेम डे अपना फ़ायदा उठा पाएंगे। तो ये बाज़ार के लिए काफ़ी अच्छी बात है। लोगों के पैसे फंसेंगे नहीं, लोग जल्द से ज़्यादा अपना डिसीजन ले पाएंगे, सेम डे अपना सेटलमेंट कर पाएंगे और उनके अकाउंट में पैसे आएंगे ताकि वो दूसरे दिन फिर से नए शेयर खरीद पाए। ये बहुत अच्छी बात है। तो बाज़ार के लिए संभावना काफ़ी अच्छी है। ऐसे में ये जो अभी सिचुएशन है उसमें आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए एक अच्छा मौका है, लार्ज कैप के अच्छे शेयर खरीद के उसमें निवेश कर ले। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बड़े ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बना। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.